हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने पडिवार मैथ स्वाटका में दोस्तों मैं हुरुपेश याद यह जो स्रीज आपका चल रहा है जिसमें 3250 प्लस वाली बुक से हम लोग मैथ ओरिजनिक दोनों को देख रहे हैं जो लगातार बने रहेगा इस पैच के अंदर देखेगा नंबर 15 से आया के कुश्चन को आज हम लोग देखेंगे बोला यह गया है कि यदि किसी सम भुझ के सम बहुझ के प्रतेक अंतहकुन 160 डिग्री है तो उस सम बहुझ में भुझाओं की संख्या कितनी होगी यह कुश्चन आपका पॉलिगन टोपिक से है बहुझ टोपिक से है कोई भी जो पॉलिगन होता है न उसके सभी बाहे कुनों का योग होता है 360 डिग्री धियान रखिएगा सब ही बाहर कुनों का यूग कितना होगा 360 डिग्री और किसी भी बहुज के जैसे तिर्भूज के भी बहुज किसको बोलते हैं हम लोग 3 या 3 से अधिक भुजाओं से घिरा हुआ जो बंद सम्तला किर्ती होता है उसको बहुज बोलते है जैसे तिर्भूज है चतरभूज है पंचभूज है खस्टभूज है सब्तभूज है बारा भूज है यह सब का सब क्या कला आता है बहुज कलाता है तो कोई भी आकिरती लिजिए उसके सभी बाहरी कुनों का योग 360 डिगरी होगा जैसे तिर्भुच के तीनों बाहरवाले कुन का योग 360 अंदरवाला 180 होगा लेकिन बाहरवाला का योग 360 होगा चेतरभुच के भी सभी बाहरी कुनों का योग 360 पंचभुच के भी सभी बाहर कुन और बाहे कुन का योग होता है 180 डिगरी तो प्रतिक अंताकुन चृता है एक त्ए लिए प्रतिक कुन कितना हो गा प्रतेक बाहे कुन रropheली होगा जैसे देखें यहाँ प्रोडन कोई भ और ले लेते हैं तो यह आपका बाहे कुन हो जाएगा यहां अंतह कुन हो जाएगा और बाहे कुन और अंतह कुन को देखिए देखिए एक ही रेखा पर होगा तो एक ही रेखा पर यहां बाहे कुन हो जाएगा यहां अंतह कुन हो जाएगा तो एक ही रेखा पर बनने वाला कुन लेंगल कितना हो जाएगा 20 डिग्री और किसी भी बहु भुज के सभी बाहे कोनों का योग 360 डिग्री होता है तो सभी बाहे कोनों के योग में एक कोन से भाग करेंगे तो कोनों का संख्या निकलेगा कितना कोन हो जाएगा 18 और 18 अगर कोन है तो भुजा का संख्या भी कितना होगा 18 होगा तो जब भी ऐसा कोन है तो आपको क्या करना है अगर प्रतेक अंतर कोन का माप दे रखा हो तो हम प्रतेक बाहे कोन का माप निकालेंगे और 360 में उससे भाग करेंगे तो इसे निकल जाएगा number of sides या number of कोन ठीक है आगे चलिए अगला देखिये बहुत ही बेहतरीन question है यहापका बुला है एक समलम चतरभुच के समानांतर भुजाए और उसकी उचाई चार के सार्व अंतर के साथ समानांतर स्रेंगे में हैं समानांतर उसको बोलते हैं जिस स्रेंगे दो लगातार पदों के बीच का अंतर एक समान हो जैसा कि नाम है समानांतर से नहीं तो एक समान अंतर होना चाहिए तो यहां बोला है कि समलम चतरभुच के समानांतर भुजाएं और उसकी उचाई 4 के सारवंतर पर तो हम यहां मान लेते हैं कि माना कि छोटी भुजा जो है वो एक्स है तो बड़ी भुजा कितना हो जाएगा एक्स पलस चार हो जाएगा और उचाई कितना हो जाएगा फिर सब चार के अंतर पर है तो एक्स पलस आठ हो जाएगा आप बोलोगे कि सर यहाँ पे जो है उचाई को एक्स पलस आठ क्यों लिए तो यहां बोला है उस्रेनी का सबसे बड़ा पद और समलम चतरभुज का यदि उचाई उस्रेनी का सबसे बड़ा पद हो यानि उस्रेनी का जो सबसे बड़ा पद यहां जो उस्रेनी बनाए इसका सब चारचार के अंतरपर है और जो सबसे बड़ा यहाँ डाटा है ठीक है उस रेनी का जो सबसे बड़ा वैलू है वह क्या है उचाई तो उचाई आपका x प्लस 8 हो गया अब चलते हैं समलम चतरभुच के छेतरफल में समलम चतरभुच का छेतरफल होता है एक बट्टा दो गुने समानांतर भुजाओं का योग, तो एक भुजा X है और दूसरा भुजा X प्लस 4 है, तो इसका योग क्या होगा, X में X प्लस 4 जोड़ेंगे तो हो जाएगा आपका 2X प्लस 4 यही तो होगा, यहाँ पे क्या लिखे हैं हम, समानांतर भुजाओं का योग, और गुना क् उचाई तो उचाई है आपका X पलस आठ किसी भी समलम चतरभुज का चतरफल होता है एक बट्टा दो गुने समानांतर भुजाओं का यो गुने उचाई जब कि यहाँ पे देख लीजे क्या दे रखा है आपका चतरफल चतरफल तो इतना होगा आपका एक बट्टा दो गु हो जाएगा पलस 4x उसी परकार से जब हम 8 से गुना करेंगे दोनों में तो 8 दुना 16x और इसके अलाबा 8 4 32 बराबर इधर वैलू क्या हो जाएगा देखिए दो इधर गुना में दो इधर यहाँ पर देख लीजे नीचे है इधर 160 में गुना हो जाएगा जब बराबर के उस से 4 में गुना करेंगे तो 4x और 8 दुना 16x यहाँ पर आपका 16 के साथ x हो जाएगा तो 4x और 16x कितना होगा यहाँ आपका 20x हो जाएगा पलस इधर देख लीजे 32 है 320 इधर आके 32 में से घटेगा कितना होगा यहाँ आपका माइनस का 288 हो जाएगा माइनस कितना माइनस 288 इधर आपका 0 हो जाएगा, repeat कर रहे हैं आपे चीजों को थोड़ा समझ लिजे, हमें क्या करना है, दो इधर है इसको इस तरफ ले करके जाएंगे, तो इधर भाग में इधर आएगा तो गुना में 320 हो गया, अब इस दोनों को आपस में गुना करना है, तो कैसे गुना इधर देख लिजे, 320 था, 320 प्लस में इधर आएगा तो माइनस में, तो 32 में से 320 माइनस करेंगे, 288 हो जाएगा, अब देख लिजे, यहाँ पे भी आपका जो भी वैलू दिखरा है, सब दो से कटने वाला है, तो 2 हम कॉमन लेंगे, इस तरफ जाएगा, 0 में दो से भाग क 2 हो जाएगा, तो जब कॉमन लिजेगा, तो क्या बचेगा यहाँ पे, यहाँ पे आपके पास बच जाएगा, X स्क्वाइर, पलस 20 X में से 2 कॉमन लेंगे, तो 10 X और माइनस 288 में से 2 कॉमन लेंगे, तो 144 is equal to 0, यही आपका equation यहाँ पे सामने आ गया, हम यहाँ भी कर सकते बराबर के दुनों तरफ एकी काम करने से मान में कोई अंतर नहीं आता है, तो 2 से भाग करेंगे, यहाँ भी X स्क्वाइर, यहाँ भी 10 X, यहाँ 144 बराबर 0 में 2 से भाग करेंगे, क्या हो जाएगा, तो यह हमारा एक quadratic equation बनके त्यार हो गया, अब इसमें से अगर हम X का मान निकाल लेते हैं, तो क्या हो जाएगा, छोटी भुजा, बरी भुजा, उंचाई सब निकल जाएगा, तो आईए X का मान निकालते हैं, दुई घास हमें करने को पहले भी solve करने का तरीका हम बता चुके हैं, चेक कर यह B का मान क्या है, B positive है, तो B का भी sign change होगा, और C का भी sign change होगा, यह plus में है, तो minus में है, यह minus में है, तो plus में है, अब आपको क्या करना है, 144 को इसको ऐसे दो भागों में तोड़ना है कि घटाने पर 10 आ जाए, तो ऐसा value है आपका 18 और 8, बरी value पहले, छोटी value बाद में, अब X का मान इसमें से क्या ले सकते हैं, दो मान आया, minus 18 तो हम क्या लेंगे, हमें सब positive लेंगे, क्योंकि भुजा है, यह भुजा का लंबाई है, और लंबाई कभी भी आपका negative नहीं होगा, तो X का मान हम 8 लेते हैं, तो एक भुजा हमारा कितना निकलेगा, 8 हो जाएगा, दूसरा भुजा कितना हो जाएगा, 8 और 4, 12 और यहां पर हो जाएगा, यहां बोला किया question, बोला है कि बरी समाना अंतर भुजा की लंबाई और छोटी समाना अंतर भुजा की लंबाई का अनुपाद गया कीजिए, तो बरी समाना अंतर भुजा क्या है, 12 है, और छोटी समाना अंतर भुजा क्या है, 8 है, इसी का अनुपा का प्रयोग किये हैं और इस सेट के जो question number 1 और 2 था वह भी आपका quadratic equation से यानि कि कुल मिला कि तीन-तीन question आपका इस सेट के अंदर quadratic equation से आपका पूछा गया है यहाँ देखिए यह बैच है हमारा जो maths वाटिका 2.0 इस application के उपर चल रहा है ब्रहमास्त्र बैच हमने इस बैच का नाम ब्रहमास्त्र लखा है क्योंकि सारे competitive exam के लिए आपको एक ऐसा बैच है जो हर जगा सफलता आपको दिलाएगा यानि अलग-अलग exam के लिए आपको अलग-अलग course purchase करने की ज़रूत नहीं है एक मातर ऐसा course है जो सब ही exam के लिए design किया गया है बहुत ही मेहनत से सिद्धत से हमने इस course को design किया है VOD है आपका batch है और इस batch के अंदर आपको जो math foundation batch है उसका subscription free में मिलता है यानि इस batch के साथ साथ आपको एक पुराना वाला batch भी जो 350 रुपय का है वो फ्री में मिल जाएगा इस batch के अंदर especially हम नए questions करवाए हैं खासतोर से 2223 में जितने भी exam हुए उनके question को सामिल किया गया थी beneficial यह आपका साबित होगा maths वाट का 2.0 से जाकर के आप इस batch को purchase कर सकते हैं अगला देखे question क्या है सूर्ज का उन्यान कुन 60 degree से बदलकर 30 degree हो जाता है उस इस्तिति में मिनार की छाया की लंबाई 40 root 3 meter बिर्दी हो जाती है तो मिनार की उचाय क्या होगी देखे यहाँ प 60 degree था तो अब ही यहाँ पे देख लिजए यहाँ पे हम कितना बना लेंगी 60 degree बना लेंगे और 30 degree होने का मतलब और आगे जाएगा जितना छोटा कौन होगा उतना आगे जाएगा तो 30 degree वाला कौन कहां पे बंडा होगा यहाँ पे तो जब भी दो एंगल वाला question होगा तो इसी तरह से मनाईएगा figure और हमेशा क्या करिएगा छोटा एंगल बाद में बरा एंगल कहां लिखना है पहले इस तरह अगर आते हैं तो धिरे धिले हम लोग 90 के करीब जाएगे और दूर जाएगे तो 90 से छोटा होता जाएगा ठीक है अब गौर से समझेगा इसको हम मिनार की छाय की लंबाई 40 रूट 3 मीटर बिर्धी हो जाती है देखे छाया किसको बोलेंगे यह हो गया उंचाई और हमेशा यह आपका छाया होगा यह हो गया मिनार का उंचाई और यह क्या है अभी इसका छाया है और छाया की लंबाई में कितना का बिर्धी हुआ है यही कि विर्दी हुआ है तो इसी को हम लोग D से रे bios करेंगे पहले। जाया इतना बनता था अब छाया आपका इतना बनदा किसी भी वस्तु का छाया हमेशा क्या होता है। उससे सटा हुआ ऐसे बनता है। अब हमें इस question में क्या बताना है हमें यह बताना इस question में कि मिनार की उचाई क्या होगी h का मान क्या होगा तो जब भी ऐसा दो एंगल वाला question होता है तो हम लोग एक formula यहाँ पर use करते हैं d बराबर h into cot theta 1 दो एंगल है तो cot theta 1 minus cot theta 2 और हमेशा ध्यान रखिएगा कि theta 1 के जगा छोटा वाला theta आप रखिएगा तो d का मान तो इस question में दे रखा है चाया की लंबाई कितना बढ़ जाता है 40 root 3 तो d के जगा पर हम लिखेंगे 40 root 3 बराबर h तो h का मान तो हमें निकान ला है cot theta 1 तो पहले cot 30 तो cot 30 का मान कितना हो जाएगा root 3 minus cot theta 2 यानि cot 60 cot 60 का मान कितना हो जाएगा 1 by root 3 calculation करिए यहाँ पर देखे 40 root 3 है इसको अपने जगा परहने दीजे बराबर h और इसको calculate करिए root 3 से root 3 में गुना 3 3 में से 1 minus करेंगे 2 2 बटा root 3 हो जाएगा solve कर के h का मान निकालीजे root 3 से root 3 में गुना करेंगे 3 40 गुना 3 120 और 120 में 2 से भाग करेंगे कितना हो जाएगा 60 यही value आपका हो जाएगा देखे cross multiply होगा तो root 3 से root 3 में गुना करेंगे 3 हो जाएगा 3 में 40 से गुना 120 और 120 में इस 2 से भाग होगा क्योंकि 2 इधर गुना में इधर आएगा तो भाग में आप चाहे तो यहाँ पे भी काट सकते 2 से काटिएगा 40 को कितना बार में 20 बार में 20 root 3 में root 3 से गुना कितना होगा root 3 में root 3 से 3 20 गुना 3 60 हो जाएगा तो यह तरीका ऐसे question को solve करने का D के जगा हमेशा यह वाला जो distance होगा उसको आप रखिएगा अब generally ऐसे question में क्या करता है कि angle 60 और 30 ही देता है तो अगर angle 60 और 30 दे तो उस समय आप लिखेगा D बराबर यानि कि 40 root 3 बराबर यही तो है h into 2 by root 3 क्या लिखना है आपको h into 2 by root 3 solve कर लिजे 2 से काटिएगा क्या होगा 20 हो जाएगा cross multiply root 3 से 3 root 3 में गुना 3 3 में 20 से गुना करेंगे 60 यही value किसका हो जाएगा h का हो जाएगा तो अभी आपसे h पूछा गया है आपसे d का मान भी पूछा जा सकता है तो दोनों को हम लोग इसे में धर से बनाएगे अगर angle अलग है तो फिर इसका उप्योग करिएगा और अगर angle 60 और 30 है तब तो direct h गुना 2 by root 3 आप कर लिजेगा ठीक है बढ़ते हैं अगले question में यहाँ देखे सरल करें यह बहुत ही simple सा question है लेकिन इसको solve करने में हम लोग अपना समय बरबाद नहीं करेंगे देखे माइनस है यहाँ तो सबका चिनबत लेगा तो माइनस माइनस 3 यानि प्लस 3 वाला answer होगा तो हमारा answer बिकल्प B नहीं हो सकता है और बिकल्प C नहीं हो सकता है क्यों नहीं होगा यह दोनों option क्योंकि देखे यहाँ से हम लोग पकरे माइनस माइनस 3 तो प्लस 3 होगा जो last tank है उससे पकड़े तो minus minus यानि plus 3 तो plus 3 वाला option हमारा answer होगा विकल्प B और C नहीं हो सकता है आगे चलिए और किसी को try करते हैं यहाँ देखिए x square वाला को try करते हैं बाकी तो same है यहाँ चिन देख लिजिए यहाँ पे चिन क्या है बिकल्प A में और B में 5 x q 5 x q दोनों तो same है तो इससे नहीं काम चलेगा इससे देखिए यहाँ minus है यहाँ plus है दोनों में से कोई एक minus में एक plus में है इसको check कर लेते हैं तो देखिए 6 से minus 2 x square में गुना तो minus 12 x square वाला answer होगा यानि विकल्प A हो जाएगा विकल्प D हमारा answer नहीं होगा यहाँ 12 x square प्लस में है जबकि हमारे answer में 12 x square किस में आया minus में आया तो directly यहाँ approach है जो कुछ ही जो को धियान रखके अपने question का answer निकाल सकते नहीं तो फिर basic से पूरे को calculation करना पड़ेगा जैसे यहाँ देखिए 6 से इस पूरे में गुना करेंगे तो यहाँ हो जाएगा 6 x cube minus 6 दुना 12 x square और पलस 6 तरीक 18 x उसी तरह से minus है तो सबका चिन बदलेगा तो minus x cube minus 2 x और minus minus plus plus 3 हो जाएगा देखिए यहाँ पे 6 x cube में से x cube minus करेंगे तो 5 x cube हो जाएगा x square बाला के बलिया यह है तो 12 x square उसी तरह से 18 x में से 2 x minus करेंगे तो plus 16 x और plus क्या plus 3 यही आपका इस question का answer यानि कि बिकल्प क्या हो जाएगा बिकल्प हो जाएगा तो इस तरीके से भी आप अपना answer निकाल सकत हैं आगे देखिए यहाँ पे हम लोग को board mask को follow करते हुए calculation कर लेना है तो देखिए 325 में हमें गुना करना है 5 से फिर 31 में गुना करना है 21 से और फिर इस पूरे part का calculation तो यहाँ से शुरू कर लेते हैं bracket से सुगा 63 में से 52 minus करिए 11 11 गुने 22 कितना हो जाएगा 242 हो जाएग और 31, 31, 31, 620 और 31, 651 हो जाएगा इस दोनों का गुनान फल प्लस अगर हम इस दोनों को गुना करे तो 355, 15, 25, 25, 16, 25, 16, 16, 25 प्लस 650 minus 242 कैलकुलेट कर लीजिए 5 और 1, 6, 6 में से 2 minus करेंगे 4 हो जाएगा 2 और 5, 7, 7 में से 4 minus करेंगे 3 हो जाएगा 16, 6, 22, 22 में से 2 minus करेंगे 20 यानि 234 विकल B जो है आपका यहाँ पर सही अंसर हो जाएगा simple सा board mask का आपको या question था number 20 देखें यहाँ देखें question क्या है बस समझना है चीजों को मोहित का बेतन है 15,000 रुपया प्रतीमा एक महिना में 15,000 कमाता है वह घर के किराये पर 5,000 और बिलो पर 2,000 खर्च करता है देखें खर्च कितना कर दिया 15,000 में से 5 और 2, 7,000 तो उसका मासिक बचत 8,000 हो जाएगा देखें यहाँ पर 15,000 प्रतीमा कमाता है किराये पर 5,000 और 2,000 बिलो पर खर्च करता है तो 15,000 में से 7,000 अगर खर्च कर दिया तो उसका मासिक बचत जो है वो कितना हो गया 8,000 बोला है सेश रासी उसका मासिक बचत है यानि कि यही 8,000 यदि वो अपने जनम दिन वाले महिने में अच्छा जनम दिन वाला महिना यानि कि 12 महिना में से कोई एक महिना उसका जनम दिन वाला महिना होगा यानि एक ग्यारा महिना ऐसा होगा जो जनम दिन वाला महिना नहीं होगा बारा महिने में से कोई एक महिना ही न जनवरी में जनम दिन होगा या फरबड़ी या मार्च या अप्रिल कोई एक महिना में बारा महिना में ही जनम दिन उसका होगा तो जनम दिन वाले महिने में पूरी मासिक बचत जनम दिन के समारों में खर्च कर देता है यानि कि पूरा मासिक बचत प्रतेक महिना में इतना बचाता है लेकिन इतना इतना जो है वह मात्र एक ग्यारा महिना ही बचाता है क्योंकि एक महीने का जो इसका बचत होता है एक महीने का बचत जिस महीने में इसका जनम दिन होता है उस महीने का जो बचत है मतलब 8000 रुपईया है वह खर्च कर देता है यानि ए 11 महीना या 8000 रुपई बचाता है तो 11,88,000 रुपईया इसका क्या होगा कुल बचत हो जी एक बारा महिना का ब्चत कितना हो जाएगा बारा गुने आठ यानि की 96,000 है अब 96,000 इसका ब्चत है लेकिन जनम दिन वा अज भाले चा चार करताए ग्वाल decidingторum कलें पर वमाऊंसर एक बरे गोले से छोटा गोला अगर बनाना हो तो बरे गोले की तिर्जिया उपर रखिएगा छोटे गोले की तिर्जिया आप नीचे रखिएगा और बस इसका कर लेना है आपको क्यूब आंसर आपका आजाएगा क्या करना है बरे गोले की तिर्जया उपर छोटे गोले की तिर्जया नीचे और इसका बस कर लेना है क्यूँ वो solve करिए अगर point हटाईएगा तो उपर में 0 होगा 3 से अगर काटते हैं कितना होगा 20 और 20 का cube कितना सर 8000 हो जाएगा तो आंसर आपका इस question का 8000 गोलों की संख्या ऐसा क्यूँ करते हैं तो जब भी गोलों की संख्या निकानला होगा तो हम क्या करेंगे ऊपर में लिखेंगे बरे गोले का आयतन और नीचे में क्या लिखेंगे छोटे गोले का आयतन और नीचे में लिखेंगे बरे गोले का आय क्या तो बरे गोले का आयतन कैसे निकालेंगे 4 by 3 पाई आर क्यूब तो आर के जगा कितना है 6 है तो 6 का क्यूब बरे गोले का आयतन हो गया छोटे गोले का आयतन गोला ही है तो 4 by 3 ही रहेगा 4 by 3 पाई आर क्यूब तो 0.3 का क्यूब करेंगे और भाई 3 पाई यहां भी है यहां भी काड़ दिये क्या बचाया 6 का क्यूब बट्टा 0.3 का क्यूब तो दोनों का क्यूब है तो इसको एक साथ ले लिए 6 बट्टा 0.3 का होल क्यूब कर लिए तो जब भी गोलों की संख्या निकालना होगा तो क्या क पर दो बर्स के बाद प्राप्त मिस्रधन कितना है बिरासी सो पचास है तो ब्याज ग्याद किजिए देखे रेट है सारे 12% टाइम है दो साल तो सारे 12% वार्षिक दर्थ से दो साल का ब्याज कितना हो जाएगा 25% यहाँ बाद समझ पा रहे होंगे रेट गुना टाइम तो Ц्ट पौची से धेग एक साल में सारे 12% वार्षिक लगता है तो दो साल में सारे 12 अगने 2-q 20 तो 25 ë उखर जाएगर है तो मिस्रधन कितना हो जाएगा 115% मिस्रधन का मितला मुल्धन प्लस व्याज और मुल्धन अपने आप में 100% होता है तो अगर ब्याज 25 प्रथैसत है तो मिसरधन कितना 125 परतिसत अगर ब्याज 10 परतिसत है तो मिसरधन 110 परसेंट अगर ब्याज 40 परसेंट है तो मिसरधन 140 परसेंट यहां दिया क्या है मिसरधन 8250 मिसरधन 8250 तो यहां देखिए तो मिसरधन आपका पर्शेंटेज में कितना है 125 यानि 8250 125 परशेंद का मान है 125 से भाग करिएगा 1 परशेंद का मान हमें बताना है साधान ब्याज यानि 25 परशेंद का मान क्या होगा तो 25 से गुना हमेशा क्या करना होता है जिसका मान देगा उससे करना है भाग इसका मान पुछेगा उससे गुना 25 से काटिए 25 पंचे 125 पांस से काट आपका 5 से काटिएगा 5 पांचे कम 5 पांच के 3 5 पचीस 1650 रुपई यही आपका अंसर हो जाएगा ठीक है हमें क्या पता था इस कोश्चन में 125 प्रतिसत कामान निकालना क्या था 25 परचेंट कामान जिसका मान दिया है उससे भाग जिसका मान पूछा है उससे गुणा यहां द 200 इसी फॉर्म में हमारा आंसर होगा माधिका वर्ग जब भी निकालना होगा ठीक है जब बारंबारता स्रेनी इस तरह से दिया जाए माधिका वर्ग अगर निकालना होगा तो आंसर इसी में से कोई न कोई होगा देखिए 0 से 50 150 से 200 इस में से कौन सा वर्ग आंसर है यह हमे पच्छास जो सबसे बरा वहलू आया उसको कर लिजे आधा तो कितना होगा पच्छीस सबसे बरा वहलू क्या आया लास्ट में पच्छास इसको कर लिजे आधा क्या आया वहलू पच्छीस अब पच्छीस से बरी पच्छीस के समीब का डाटा खोजिए इसमें कौन सा है जो यही तो है 25 से बरा और इसके समीब का होना चाहिए बरा लेकिन इसके समीब का ठीक है अगर मालीजे कि यहाँ यह वहलू आपका आता 30 तो फिर हम क्या लेते 30 से बरा और 30 के समीब का वहलू 40 लेते तो 25 आया है तो 25 से बरा और 25 के समीब का वहलू क्या है 27 तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा हमारा answer हो जाएगा 50 और 100 के इसमें से answer चुनना है तो 50 और 100 के बिच यानि कि विकल्प D विकल्प D जो है इस question का आपका सही answer हो जाएगा आगे चलिए अगला question देखे 108 और 144 का महत्तम समावर्तक हमें घ्याद करना है यानि वह बड़ा से बड़ा संख्या चुर्णना है जो इस दोनों को ... पूरा-ístंध बड़ा संख्या। जिस जो इस दोनों को पूरा- radish करते हैं तो सबसे बड़ा जुन से ऐसे और दो नो को पूरा-इखेगा तो 36 से कटने का नियम क्या कहता है जो संख्या 4 और 9 दोनों से पुड़ा पुड़ा कटे देखे 4 से 4 दूनों 8 कट जाएगा 4 के लिए अंतिम दो अंग चेक करते हैं तो 4 से कट रहा है देखे 4 से कट रहा है 9 से चेक करी 8 और 1 9 अंको का यह 9 है तो 9 से भी कटेगा 4 4 8 और 1 9 यानि यह जो दोनों का दोनों संख्या है वह 4 और 9 दोनों से करता है मतलब 36 से करता है तो इस दोनों को काटने वाली जो सबसे बड़ी संख्या होगी वही इसका SCF होगा जब भी SCF निकालना होगा महत्तम आप्षन से निकालना होगा तो हम क्या करेंगे 4 और यानि चैरों ओप्से में से जो सबसे बड़ा ओप्सेन होगा उस से चेक करेंगे अगर वह दोनों को कार दिया है तो वही SCF अगर यह नहीं कारता दोनों को फिर इसके बाद जो सबसे बड़ा option होता हुससे check करते हैं अगर यहां कार दिया तो यहां answer अगर यहां भी नहीं कार दिया तो फिर इसके बाद जो सबसे बड़ा option होता हुससे check करते क्योंकि यह shape का मतलब क्या होता है वह बड़ी से बड़ी संख्या जो दी गई से भी संख्या को काटे यहाँ देखे यहाँ क्या है power negative है तो power negative रहने पर base को हम उल्टा करते हैं जैसे x बटा y का power अगर दिया हुआ है minus 2 क्या करेंगे हम इसको बस y बटा x कर लेंगे power minus से क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा base को उल्टा करने पर power minus से प्लस हो जाता है तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं एक बटा 3 है न तो 3 बटा 1 यानि की 3 और 3 का power कितना प्लस 3 प्लस उसी परकार से 1 बटा 5 है तो हम क्या लिख सकते हैं 5 बटा 1 यानि की 5 power minus 4 है plus 4 हो जाएगा एक बट्टा 15 का power minus 2 यानि 15 बट्टा 1 कहने का मतलब 15 15 का power क्या P 10 जैसे ही base को उलटा करिएगा power negative से positive हो जाएगा और एगर positive है तो negative हो जाएगा solve कर लीजिए 3 का cube 27 होगा plus 5 का power 4 625 और 15 का square 625 यहां पे होगा plus 15 का square कितना 225 हो जाएगा सभी फैलू को जोर लिजी आंसर आपका आजाएगा 625 में 225 जोरेंगे 850 और 27 877 यानि कि बिकल्प भी आपका इस question का सही आंसर हो जाएगा आगे चलिए यहां देखे क्या बोला है निम्नांकित बार गराफ दिये गए बरसों के एक डेरी उत्पाद कंपनी एक डेरी उत्पाद कंपनी की तीन साखा XYZ के द्वारा किये गए दुख उत्पादों के उत्पाद हजार टन में आकरों को दरसाता है गराफ का अध्यान किजिए और उसकी आधार पर पुछेगे प्रसन का उतर दीजिए देखें यहाँ पर तीन साखा है तीन ब्रांच है XY और Z जैसे देख लिए 2018 का उत्पादन है यह X का यह Y का और यह Z का 2019 में पहले X का फिर Y का फिर Z का हमेशा पहले X का फिर Y का फिर Z का दे रखा है चार बरसों में हमें निकालना क्या है दिए गए चार बरसों के लिए डेरी उत्पाद कंपनी के किन साखाओं का उसत उत्पादन निवनतम था यानि तीनों साखा का उत्पादन हमें निकालना है X का Y का और Z का और फिर बताना है कि किसका ओसत उत्पादा नियूनतम था तो देखे ओसत कैसे निकालते हम लोग आकरो का योगबटा आकरो की संख्या तो सभी के चार बरसों का उत्पादा निकालेंगे चार से भाग करेंगे तो एक चीज तो तह है कि जिसका योग जादा होगा उसी का उसत भी जादा होगा तो हम केबल योग निकाल लेते हैं तो X का निकाल ये देखे क्या है कमपनी X का पहला वाला X का है 50 और 45 पंचानमी 95 और 150, 150 और 50, 200 कमपनी X का उत्पादन 200 है हम चाहे तो इसमें 4 से भाग कर सकते हैं लेकिन चुकि हमें यह चीज पता है हमें यह बताने कि इसका उसत उत्पादन नियून तम है तो आउसत कैसे निकालते हैं आकरो का योग बटना आकरो की संख्या तो जिसका योग ज्यादा होगा उसका आउसत ज्यादा होगा जिसका योग कम होगा उसका आउसत कम होगा तो हम योग से ही पकड़ लेंगे आउसत निकाले की जरूरत नहीं है आगे वाई का चेक करिए द 280, 225 में अगर 55 जोरेंगे, एक सिकिन लूग जाएगे, गलत हो गया कुछ, 35 और यहाँ पे क्या है, 45, कितना हो जाएगा, 35 और 45 आपका, 80, 80 और 45, 120, और 125 में 55 जोरेंगे, 180 होगा, यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका, 180, आगे चलिए, जेट का चेक करिए, देखे, 45 और 40, क और 40, 125, 125 और 60, 180, जेड का उत्पादन कितना है, 180 ही है, देखे, सबसे जादा उत्पादन किसका है, सबसे जादा उत्पादन, चारो बर्स मिला करके, X का है, और सबसे कम किसका है, सबसे कम Y का है, तो Y का उत्पादन सबसे कम है, तो इसका उसत भी क्या होगा, सबसे कम ठीक है सबसे कम है चलिए तो यह था आपका आखरी कुश्चन और जो भी आपका यहां क्लास से चल रहा है उसका जो पीडियाप है वह मैट सवाटी का टेलिग्राम चैनल के उपर आपको मिल जाएगा तो वहां से जाकर करके आप पीडियाप भी डाउनलोड कर लिजेगा और फिर वहां से आप रिवीजन कर सकते हैं तो चलिए इस वीडियो में इतना ही और हाँ अगर आप हमारे चैनल पे तो मिलते हैं अगले वीडियो में फिर से कुछ नए कॉंटेंट के साथ थैंक्यू जैहिंद